हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को कक्षा दस विज्ञान के पेपर का संपूर्ण हल कराने वाले हैं। इसमें आप सभी को ये 2024 का एक प्रकार का वायरल पेपर है। इस पेपर का संपूर्ण हल देख के ही आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा। यही paper same to same board के एग्ज़ाम में आने वाला है, ठीक है। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आपका जो पेपर का सेट है ईओ है, ठीक है। यहाँ पे इस विज्ञान का पेपर का संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, जब आपको बोर्ड के एग्जाम में इस प्रकार का जब पेपर मिलेगा तो यहाँ पे सबसे ऊपर क्या करना है, आपको अपना अनुक्रमांक लिखना रहता है, ठीक है, और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है। ये सभी आप सभी को पता है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस पेपर के यहाँ पे आपको दिखा देते हैं पूरा पेपर। इस पेपर के यहाँ पे क्या करेंगे, आपको पूरा संपूर्ण हल कराएंगे। पूरा पेपर आप देख सकते हैं, ठीक है। कि इस पेपर के यहाँ पे संपूर्ण हल कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में जब आपको पेपर मिलेगा तो इसमें जो आपको समय दिया जाता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है। अब यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। आप एक बार निर्देश को देख लीजिए। इस निर्देश के बारे में आप सभी को प्रत्येक पेपर में बता चुके हैं। यहाँ पे इस पेपर का यहाँ पे हल देखते हैं, ठीक है। चलिए आप यहाँ पे हल देखते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आपका खंड अ है, ठीक है, जिसमें से उपखंड क स्टार्ट होता है। इसमें टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न है, प्रत्येक एक एक नंबर का है। आपका देखिए यहाँ पे पहला नंबर का सवाल क्या है कि किसी वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या बनाना है, बड़ा बनाना है और आभासी बनेगा ना। तो आपको इसमें ऑप्शन देखिए दिया है, समतल दर्पण के द्वारा बनता है या अवतल दर्पण के द्वारा या उत्तल दर्पण के द्वारा या कोई गोलीय नहीं है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप उत्तल दर्पण के बारे में पढ़े होंगे कि उत्तल दर्पण के द्वारा आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है। क्या बनता है? आभासी प्रतिबिंब बनता है, लेकिन छोटा बनता है। आभासी प्रतिबिंब बनता है लेकिन छोटा बनता है। यहाँ पे अवतल दर्पण के बारे में देखिए, इसका छठवां कंडीशन आप लोग पढ़े होंगे ना, इसमें आभासी प्रतिबिंब बनता है छठवां कंडीशन में, लेकिन कैसा बनता है, बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। यहाँ पे जो आपसे पूछा है कि बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनने वाला दर्पण कौन सा है, तो ये आपका ऑप्शन बी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। आप ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के लगाया कीजिए ना। देखिए यहाँ पे बड़ा पूछा है, यहाँ पे छोटा पूछा था तो आपका सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जा हो जाता, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे अगला नंबर का, देखिए दूसरा नंबर का क्या है आपका सवाल कि मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है वह है, यानी कि आपका मानव नेत्र के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह कहाँ पे बनता है, परितारिका पे बनता है या दृष्टि पटल पे बनता है या पुतली पे बनता है या कार्निया पे बनता है, ठीक है।
तो मानव नेत्र के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो बनता है आपका रेटिना पर, ठीक है। देखिए ऑप्शन में रेटिना तो मिला नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही होगा, दृष्टिपटल। कौन सा सही होगा, दृष्टिपटल। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा ना, कि मानव नेत्र के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है कहाँ पे बनता है, तो दृष्टिपटल पे बनता है। अगला सवाल देखिए तीसरा नंबर का, कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग कांच के प्रिज्म से गुजरने पर अधिकतम विचलित होती है। देखिए यहाँ पे दो प्रश्न बार बार पूछता है कि किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है और किस रंग का विचलन सबसे कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन दिया पीला होगा, बैगनी होगा, लाल होगा, नारंगी होगा। तो देखिए यहाँ पे विचलन के बारे में समझ लीजिए, विचलन, ठीक है। विचलन एक तरफ अधिक लिखिए, किसमें अधिक विचलन होगा, और कम लिखिए, ठीक है। देखिए विचलन आपका जो अधिक होता है बैंगनी रंग में होता है, किसमें होता है, बैंगनी रंग में, और कम किसमें होता है आपका, तो लाल रंग में। दोनों प्रश्न को याद रखिए, ठीक है। तो बैंगनी रंग का विचलन क्या होता है, अधिक, और कम किसका होता है, लाल। तो इसमें बैंगनी रंग देखिए कहाँ पे दिया है, ये बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए चौथा नंबर का, देखिए चौथा नंबर का सवाल क्या है कि एक विद्युत केतली से होकर प्रवाहित विद्युत धारा को दुगुना कर दिया जाता है तो उत्पन्न ऊष्मा हो जाएगी, यानी उत्पन्न ऊष्मा क्या होगा। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि धारा को क्या कर रहा है, दुगुना कर रहा है ना, तो ऊष्मा पूछ रहा है कितना हो जाएगा। तो देखिए ऊष्मा का फार्मूला क्या होता है, देखिए ऊष्मा का जब फार्मूला देखेंगे तो एच इक्वल टू होता है आई स्क्वायर आर टी होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि धारा को दुगुना कर रहा है, इसका मतलब हुआ कि एच इक्वल टू आई की जगह कितना हो जाएगा, टू आई का स्क्वायर हो जाएगा ना, यहाँ दुगुना कर रहा है आर टी हो जाएगा। एच इक्वल टू कितना, दुगुना के चार आई स्क्वायर आर टी हो रहा है। ये कितना गुना हो रहा है, चार गुना ना। यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही होगा, सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही होगा। तो इस प्रकार से प्रश्न को आपको पूरा डिटेल में बताने वाले और संपूर्ण पेपर आपको हल कराएंगे। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और इन पेपर को एक दो बार आप वीडियो देख के इसको संपूर्ण हल देख के ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। देखिए पांचवा नंबर का सवाल क्या है आपका कि एक विद्युत चुंबक का क्रोड बनाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ है, ठीक है। देखिए एक विद्युत चुंबक है उसका कोर बनाना है ना, तो सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ कौन सा है। ऑप्शन है पीतल होगा, मुलायम लोहा है, एल्युमिनियम है या स्टील है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको कोर बनाने के लिए लोहा का प्रयोग करते हैं, किसका, आयरन का, यानी कि किसका प्रयोग करते हैं, लोहा का। और लोहा में कौन सा मुलायम होना चाहिए, सॉफ्ट लोहा होना चाहिए, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला नंबर छठवां नंबर का देखिए क्या है, ध्यान से देखिए चित्र से संबंधित है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा किरण आरेख सही है। यहाँ से देखना है कि कौन सा किरण आरेख इसका सही बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आपका कि देखिए यह प्रकाश की किरण आ रहा है, ठीक है, यहाँ से टकरा के ये फोकस से होकर ही वापस जा रहा था, जो कि ऐसा चित्र एक गलत होता है, ठीक है।
देखिए ये आपका कौन सा लेंस है, तो उत्तल लेंस, अरे सॉरी दोस्तों अवतल लेंस है, ठीक है। ये मुख्य अक्ष के समांतर जा रहा है और अपवर्तन के बाद किससे, मुख्य फोकस से होकर जा रहा है, ये भी ऑप्शन गलत है। देखिए आपका सही क्या होता है, आप उत्तल दर्पण के बारे में पढ़े होंगे, ठीक है, अरे अवतल लेंस के बारे में। ये मुख्य, ये देखिए मुख्य अक्ष है, जब प्रकाशिक केंद्र, जब मुख्य अक्ष के समांतर जब प्रकाश किरण चलता है दर्पण से, ये क्या होता है कि इससे दूर हट जाता है और ये आपको कहाँ से, मुख्य फोकस से आती हुई प्रतीत होती है, कहाँ से आती हुई प्रतीत होती है, मुख्य फोकस से आती हुई प्रतिबिंब प्राप्त होती है। तो इसमें देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो यहाँ से देखिए मुख्य अक्ष के समांतर गया और यह किरण इस प्रकार से निकल गया, लेकिन ये मुख्य फोकस से आती हुई प्रतीत हो रही है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सातवां नंबर का देखिए, यहाँ पे सातवां नंबर का क्या है कि विद्युत मोटर एक उपकरण है जो परिवर्तित करता है, यानी विद्युत मोटर के द्वारा क्या परिवर्तन होता है, ठीक है। तो देखिए विद्युत मोटर के बारे में आपको पता होगा कि ये क्या करता है कि विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को किसमें परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा में। किसमें, यांत्रिक ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा। तो विद्युत को किसमें परिवर्तित करता है, तो यांत्रिक ऊर्जा। चलिए ऑप्शन को देखिए, ऑप्शन कहाँ पे है, ये यांत्रिक ऊर्जा के विद्युत में, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। उष्मीय ऊर्जा को विद्युत में तो गलत ऑप्शन है, विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में गलत है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सातवां का डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए अगला सवाल आप देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ से आपको स्टार्ट होता है उपखंड ख, ठीक है, उपखंड ख। अब इसमें प्रश्न को देखते हैं, यहाँ से आपका स्टार्ट होता है रसायन विज्ञान के सभी सवाल। शुद्ध वायु है, यानी शुद्ध वायु क्या है, एक समांगी मिश्रण है, धातुओं का मिश्रण है, यौगिक का मिश्रण है, या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा, शुद्ध वायु क्या है, तो शुद्ध वायु एक मिश्रण है, ठीक है। कैसा मिश्रण है, तो शुद्ध वायु देखिए यहाँ पे दिया है कि ये समांगी होगा, धातुओं का मिश्रण होगा, यौगिकों का। ये देखिए ये ना समांगी मिश्रण है, ना धातुओं का मिश्रण है, ना यौगिकों का मिश्रण है, तो क्या है इसमें से ऑप्शन आपका डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए नौ नंबर का सवाल, यहाँ पूछ रहा एल्कीन है, यहाँ पे एल्कीन पूछ रहा है कि एल्कीन का इसमें सूत्र कौन सा होगा। देखिए एल्कीन के बारे में पता करने के लिए आपको एक फार्मूला पता होना चाहिए। देखिए ये फार्मूला एल्कीन का होता है C N H two N होता है, ये फार्मूला होता है एल्कीन का। देखिए यहाँ पे एन जो होता है कार्बन की संख्या को दिखाता है, यानी कि एन का यहाँ पे दुगुना है, तो देखिए तीन दुना के छः, ये देखिए दो का दो का दुगुना करना तो चार होना चाहिए, ये ऑप्शन नहीं हो सकता है। तीन का दुगुना करें तीन दुना के छः, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। चार दुना के आठ तो डायरेक्ट नहीं मिला तो ये भी ऑप्शन नहीं। लेकिन देखिए तीन का दुगुना करें, यहाँ कार्बन का दुगुना दिया है ना, एल्कीन का फार्मूला ये है, तो तीन दुना का छः, तो ये वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में सभी सवाल आपके आने वाले हैं।
अब दसवां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका, शुद्ध जल का पीएच मान होगा। शुद्ध जल का पीएच मान आपसे पूछ रहा है, जीरो होगा, एक होगा, सात होगा या दस। तो शुद्ध जल का पीएच मान क्या होगा, सात होगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा आपका। ग्यारह नंबर का सवाल देखिए, आवर्त सारणी के तीसरे आवर्त में बाएं से दाएं ओर जाने पर होता है, यानी कि आप क्या करेंगे, बाएं से दाएं जा रहे हैं, तो बाएं से दाएं जाने पर आपका क्या होता है, तो परमाणु क्रमांक तथा परमाणुविक आकार में वृद्धि होता है, ये ऑप्शन सही होगा। परमाणु क्रमांक तथा परमाणुविक आकार में कमी होगा, ठीक है। देखिए आप जब बाएं से यानी कि बाएं मतलब इस साइड से इस साइड जाते हैं तो परमाणु क्रमांक में वृद्धि होता है, तो ये तो ऑप्शन गलत हो जाएगा, इसलिए कि कमी का है ना। देखिए परमाणु क्रमांक में वृद्धि होता है, परमाणुविक आकार में कमी आती है, ये होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए बाएं से दाएं जाते हैं तो परमाणु क्रमांक तथा परमाणुविक आकार में दोनों में वृद्धि होता है ना। परमाणु का आकार जब परमाणु क्रमांक बढ़ेगा तो उसका आकार भी बढ़ता चला जाता है, तो ये वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। ये 2024 के सिलेबस से फ्रेंड्स ये वाला क्वेश्चन हटा दिया गया है ना, 2024 के सिलेबस से ये वाला क्वेश्चन आपको हटा दिया गया है, ठीक है। देखिए अगला नंबर का क्या है, बारह नंबर का ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बारहवां नंबर का ध्यान दीजिए क्या है, यहाँ पे कॉलम ए है और कॉलम बी है, इसको आपस में क्या करना है, सुमेलन करना है, यानी कॉलम ए और कॉलम बी को आपस में मिलान करना है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इसका क्या होगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग कहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण कहाँ पे होता है, तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो प्रयोग करते हैं कहाँ पे करते हैं, मूर्ति का निर्माण करने में करते हैं, ठीक है। और कास्टिक सोडा का प्रयोग साबुन का निर्माण में करते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग किसमें करते हैं, तो प्रति अम्ल के रूप में, किसमें, प्रति अम्ल के रूप में। और ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण किसमें करते हैं, कीटाणुनाशक के रूप में, ठीक है। यानी कि ए का पहला, अब ऑप्शन में देखिए ए का, ए का दूसरा है ना, तो ए का दूसरा देखिए कहाँ पे है, तो देखिए ए का दूसरा सिर्फ यही मिल रहा है ना, देखिए यहाँ पे ये है तो ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। ए का चौथा से मिलान किया ये भी गलत, ए का तीसरा से किया ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो आप बच रहा है ए का दूसरा, तो ए का दूसरा यही है, तो ये वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आप लगाइएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए यहाँ पे अगला नंबर का क्वेश्चन आपका क्या है, देखिए यहाँ पे तेरह नंबर का, ठीक है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से मेथिल ऑरेंज मिलाने पर कौन सा लाल रंग हो जाता है, यानी कि लाल रंग कौन सा होता है, और क्या मिलाना है, मेथिल ऑरेंज को मिलाना है। यहाँ पे आपको दिया है कि इसमें से क्या मिलाएंगे, मेथिल मतलब कि मेथिल ऑरेंज इसमें किस में मिलाएंगे कि आपका लाल रंग प्राप्त होता है, ठीक है। तो देखिए आपका जो मेथिल ऑरेंज अम्ल में मिलाते हैं तो क्या मिलता है, लाल रंग। वो कौन सा होता है, तो ये होता है H two S O four. देखिए यही अम्ल भी है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए ये लवण है और ये क्या है, क्षार है, तो इसमें मिलाने पर लाल रंग तो मिलेगा नहीं। तो मेथिल ऑरेंज जो होता है आपको किसमें मिलाते हैं, अम्ल में मिलाते हैं, तभी लाल रंग मिलता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए चौदह उपखंड ग, देखिए चौदह नंबर का, नवीकरणीय ऊर्जा का एक पर्यावरणीय हितैषी स्रोत है, यानी कौन सा हितैषी स्रोत है? ऑप्शन है पवन ऊर्जा होगा, दूसरा है पेट्रोलियम ऊर्जा होगा, प्राकृतिक ऊर्जा होगा, प्राकृतिक गैस होगा या कोयला होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा कि नवीकरणीय ऊर्जा का एक पर्यावरण हितैषी है। ठीक है, कौन सा है? तो पेट्रोलियम है। क्या है? पेट्रोलियम। ठीक है, इसका सही जवाब बी वाला कर लीजिएगा। अगला देखिए कि मेंडल प्रसिद्ध है, यानी मेंडल किस लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, आपको बताना है मेंडल किस लिए, आनुवंशिकता के क्षेत्र में है, डीएनए की खोज के लिए है, सुजनिक के लिए है, जैव विविधता के संरक्षण के लिए है। तो मेंडल किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आनुवंशिकता के क्षेत्र में बहुत काम किए थे, इसलिए इसी के क्षेत्र में क्या है, प्रसिद्ध है। ठीक है, अगला नंबर देखिए, शुक्राणु का निर्माण होता है, यानी शुक्राणु का निर्माण कहाँ पे होता है? शुक्रवाहिका में होता है, अंडाशय में होता है, वृषण में होता है, यकृत में होता है। ठीक है, तो शुक्राणु का जो निर्माण होता है वो होता है आपका वृषण में। किसमें होता है? वृषण में। ठीक है, इसको याद रखिएगा, शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। देखिए वृषण कहाँ पे, एसी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देखिए सत्रह नंबर का कि कूपिका मतलब वायु कोष्ठिका पाई जाती है, कहाँ पे पाई जाती है? कूपिका कहाँ पे पाई जाती है? तो ऑप्शन है यकृत में, फेफड़ों में, अमाशय में या जीभ में। देखिए कूपिका जो होती है आपका फेफड़ा में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? फेफड़ा में। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अब अगला नंबर अठारहवां नंबर का देखिए सवाल क्या है आपका कि पौधों में जल के परिवहन हेतु होता है, यानी जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा, रंध्र के द्वारा, मिथ के द्वारा या जाइलम के द्वारा। जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो जाइलम के द्वारा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसका याद करने का तरीका भी बहुत सिंपल, देखिए यहाँ से ज ले लीजिए और यहाँ से ल ले लीजिए, ठीक है, तो मिल जाएगा आपका जल। तो जल का परिवहन कौन करता है? तो जाइलम करता है। इसके अलावा एक प्रश्न बार बार पूछता है कि भोजन का परिवहन या खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधों में कौन करता है? तो वो फ्लोएम करता है ना। तो जल का परिवहन जाइलम और खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधों में कौन करता है? तो फ्लोएम करता है। ठीक है, याद रखिएगा। उन्नीस नंबर का सवाल देखिए क्या है कि एक स्वस्थ व्यक्ति में सामान्य रक्तदाब होता है। ये रक्तदाब तो आप सभी को पता होगा कितना होता है, एक सौ बीस बटा के अस्सी होता है। कितना होता है? एक सौ बीस बटा के अस्सी। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए बीसवां नंबर का क्या है आपका, देखिए यहाँ ध्यान दीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन भारत की जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है, यानी कि भारत के जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, ऑप्शन है बिंदेश्वरी पाठक है, ठीक है, यहाँ पे बिंदेश्वरी पाठक हैं, जेसी चौधरी हैं, राजेंद्र सिंह है या सुंदरलाल बहुगुणा है। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। भारत के जल पुरुष के नाम से राजेंद्र सिंह को जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगला नंबर का आपका सवाल क्या है ठीक है, पूरा पेपर आप ध्यान से देखिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। खंड ब वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, टोटल यहाँ से मिलेगा आपको पचास नंबर का। उपखंड क है जिसमें आपको भौतिक विज्ञान के सभी सवाल होंगे। ये एक प्रकार का वर्णनात्मक प्रश्न है जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पे लिखना है। इक्कीसवां नंबर का देखिए कि एक दर्पण, उत्तल दर्पण द्वारा उसके ध्रुव और अनंत के बीच रखे एक बिंब के प्रतिबिंब का बनने वाला नामांकित किरण आरेख बनाइए तथा बने हुए प्रतिबिंब के गुण बताइए। वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं? ठीक है, तो देखिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है इसका इस प्रकार से उत्तल दर्पण बनाएंगे और अनंत और ध्रुव के बीच में क्या करेंगे, वस्तु को रख के यह प्रतिबिंब बनाएंगे। ठीक है, इस प्रकार से आपको स्वच्छ प्रतिबिंब बनाना है। अब देखिए इसमें आपको इसकी स्थिति के बारे में लिखा है, वस्तु के प्रत्येक स्थिति के लिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए इसकी स्थिति के बारे में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, वस्तु का प्रतिबिंब फोकस तथा ध्रुव के बीच में तथा आभास कैसा बनता, आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, वस्तु से छोटा बनता है, यही लिखना पड़ेगा। और उत्तल दर्पण के उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। इतना आपको इस दर्पण के बारे में पूरा लिखना पड़ेगा। आप एक जगह इसको चित्र बना के लिख लीजिए। अब देखिए इसमें कह रहा है कि वाहनों में कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है, उत्तल दर्पण। क्यों किया जाता है? क्योंकि ये आभासी बनता है, ठीक है, और ये सीधा बनता है, ठीक है, सीधा बनता है। जो शीशा बगल में लगा होता है ना तो उसमें सीधा प्रतिबिंब बनता है और छोटा बनने के कारण इस कारण इसका प्रयोग क्या करते हैं, वाहनों के पश्च दृश्य देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, मेन कारण क्या है, सीधा प्रतिबिंब बनता है, इसीलिए इसका इस दर्पण का प्रयोग वाहनों में पश्च दृश्य देखने के लिए करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा इसका आंसर। अब देखिए बाईसवां नंबर का क्या है कि चित्र बनाकर समझाइए कि दीर्घ दृष्टि दोष, मतलब दीर्घ दीर्घ दृष्टि दोष का मतलब होता है दूर दृष्टि दोष ना, दीर्घ दृष्टि दोष कैसे संशोधित किया जाता है। एक दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र के निकट बिंदु पचहत्तर सेंटीमीटर है। इस दोष को दूर करने के लिए आवश्यक लेंस की फोकस दूरी क्या होगी। सामान्य नेत्र निकट बिंदु कितना है, पच्चीस सेंटीमीटर दिया है। ठीक है, चलिए इसके आंसर को देखते हैं। देखिए दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधन किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए इसका निवारण जो कैसे करेंगे। देखिए निवारण में क्या करना है कि आपको पूरा इस प्रकार से एक मानव नेत्र का बनाएंगे और यहाँ पे आपका पता है कि मानव नेत्र में एक उत्तल लेंस होता है। अब इसके बाहर क्या करेंगे, उत्तल लेंस का एक चश्मा प्रयोग करेंगे। यहाँ से निकटतम स्थित वस्तु से आपको प्रकाश किया जाएगा, जिससे आपका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, रेटिना पे आकर स्पष्ट रूप से बन जाता है। इस प्रकार से आपको इस चित्र बनाना है। चित्र बनाने के बाद इसमें क्या लिखना है कि दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, सिर्फ इतना इसके बारे में लिखना है। ठीक है, इतना चित्र बनाने के बाद ये पॉइंट लिखने के बाद देखिए इसको आप एक जगह लिख लीजिए। लिखने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे हो गया कि जैसे चित्र बना दिए, यहाँ चित्र बनाने के लिए कहा था, इस तरह चित्र बनाएंगे दीर्घ दृष्टि दोष को दूर करने के लिए। अब देखिए इस पे सवाल जो पूछा है उसको कैसे आपको लगाना है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कि दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का निकट बिंदु दिया है पचहत्तर सेंटीमीटर, पचहत्तर सेंटीमीटर निकट बिंदु दिया है, यानी कि यहाँ पे प्रतिबिंब बन रहा है, तो ये किसका मान होगा, भी का मान कितना हुआ पचहत्तर, और ये किस में लेंगे आप इसका मान, तो माइनस में होता है, ठीक है, किस में होगा, माइनस में, ठीक है, माइनस में होगा। फिर इसके बाद देखिए ये दिया है पच्चीस, पच्चीस सेंटी, सामान्य नेत्र का निकट बिंदु कितना दिया है, यानी यू का मान दिया है पच्चीस, ये माइनस पच्चीस सेंटीमीटर हो, क्या होगा, माइनस पच्चीस सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, माइनस में लेना है आपको। अब देखिए इस सवाल को लगाना है, इसमें पूछ रहा है कि लेंस की फोकस दूरी पूछ रहा है, यानी एफ का मान पूछ रहा है कि कितना होगा। देखिए इसका फार्मूला क्या होता है लेंस का, तो लेंस का फार्मूला तो one upon F equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। अब देखिए इसमें कैसे रखेंगे मान, चलिए मान रख लेते हैं और हल करते हैं। देखिए वन अपान भी का मान कितना है माइनस पचहत्तर, तो माइनस पचहत्तर कर लीजिए, ये माइनस है एक बटा के यू का मान माइनस पच्चीस, तो माइनस पच्चीस कर लीजिए, ठीक है, ये माइनस कर लिया आप। अब देखिए कैसे हल करना है इसको। देखिए ये माइनस है तो माइनस के ऊपर कर देंगे तो माइनस एक बटा के पचहत्तर हो जाएगा, ये माइनस इस माइनस माइनस को प्लस कर देगा तो एक बटा के पच्चीस हो जाएगा, हो गया। अब देखिए इसका क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लीजिए, पचहत्तर और पच्चीस का एलसीएम तो आएगा आपका पचहत्तर, ये पचहत्तर का पचहत्तर माइनस एक प्लस पच्चीस क्या है तो तीन, तीन के तीन। देखिए अब भाग तीन में से एक घटेगा दो बटा के पचहत्तर हो जाएगा, दो बटा के पचहत्तर, यानी कुल मिला के one upon F, one upon F का मान कितना आया है, यानी वन अपान एफ का मान आया आपका दो बटा के कितना आया, दो बटा के पचहत्तर आया, ठीक है। आपको एफ का मान ज्ञात करना है तो देखिए एफ बराबर क्या हो जाएगा, ये पलट देंगे तो ये हो जाएगा पचहत्तर बटा के दो, यानी कि इधर के वन अपन एफ को एफ ऊपर लेके जाएंगे तो पचहत्तर ऊपर चला जाएगा। अब भाग देंगे तो देखिए दो तीन छः, दो सात चौदह, दो पाँच दस, ये सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो फोकस दूरी कितना आया आपका, तो सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से आपको पूरा लगाना था, ठीक है। टोटल लगाते तो आपको इस पर टोटल का चार नंबर मिलता है, कितने नंबर मिलता है इस पर, चार नंबर मिलता है। तो इस प्रकार से लगाना था, ठीक है। समझ में आ गया होगा इस प्रश्न का पूरा आंसर। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या है आपका। देखिए तेईसवां नंबर का करा है कि किसी चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है। एक विद्युत बल्ब 80 वोल्ट पर संचालित करने पर 10 एम्पीयर विद्युत धारा लेता है। बल्ब को 240 वोल्ट पर संचालित करने के लिए कितना प्रतिरोध उसके श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए जिससे यह उतनी धारा ले। देखिए इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे।
देखिए आपका तेईसवां नंबर का सवाल क्या है कि प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है। देखिए प्रतिरोध का formula R equal to rho L upon A होता है, ये होता है ना। तो देखिए पहला तो निर्भर करता है प्रतिरोध जो चालक तार होगा उसके लंबाई के समानुपाती होता है। दूसरा निर्भर करता है कि जो आर होता है उसके रजिस्टिविटी और प्रतिरोधकता पर, और तीसरा नंबर निर्भर करता है कि उसके क्षेत्र के व्युत्क्रमानुपाती होता है, और चौथा नंबर निर्भर करता है ताप पर। तो चार पॉइंट पर आपका प्रतिरोध निर्भर करता है, इसके बारे में इतना लिखना था, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना था यहाँ पे, यानी कि उसकी लंबाई, प्रतिरोधकता और अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल और ताप पर निर्भर करता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि एक विद्युत बल्ब 80 वोल्ट पर संचालित करने पर 10 एम्पीयर विद्युत धारा लेता है। बल्ब 240 वोल्ट पर संचालित करने के लिए कितने प्रतिरोध उसके श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए जिससे यह उतनी ही धारा ले। यहाँ पे देखिए वोल्टेज कितना दिया है आपका, यहाँ भी का मान दे दिया है 240 वोल्ट, ठीक है। यहाँ धारा कितना बह रहा है, आई का मान, आई का मान है 10 एम्पियर, ठीक है, ये एम्पियर है। इसमें पूछ रहा प्रतिरोध, तो ओम के नियम के अनुसार आपको पता है कि R equal to V upon I होता है। V का मान कितना है 240, आई का मान 10, देखिए जीरो से जीरो कटा कितना है 24 ओम, कितना आया 24 ओम। यानी कि श्रेणी क्रम में कितने प्रतिरोध जोड़ना पड़ेगा, 24 ओम का जोड़ते हैं तो आपका 10 एम्पियर की धारा लेता है। इसका आंसर क्या होगा, 24 ओम हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको सवाल को लगाना था, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका चौबीसवां नंबर का, देखिए किलोवाट घंटा को परिभाषित कीजिए। एक किलोवाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? एक विद्युत केतली पर 220 वोल्ट 2.2 किलोवाट अंकित है, यह तीन घंटे के लिए कार्य करती है। प्रयुक्त ऊर्जा तथा प्रवाहित विद्युत धारा की गणना कीजिए। चलिए इसके आंसर को देखते हैं किस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। देखिए किलोवाट घंटा की परिभाषा देखते हैं। तो देखिए किलोवाट घंटा की परिभाषा होता है कि किसी परिपथ में जुड़े एक किलोवाट के उपकरण में एक घंटे में व्यय होने वाली वैद्युत ऊर्जा एक किलोवाट घंटा या एक यूनिट, इसे क्या कहते हैं, एक यूनिट भी कहते हैं। तो ये किलोवाट घंटा का परिभाषा है। फिर देखिए आप याद रखिएगा कि एक किलोवाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छः गुणे दस पे सोलह जूल होता है। कितना होता है, इतना याद रखिएगा, ठीक है। तीन दशमलव छः गुणे दस पे, यहाँ पे सोलह नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे कितना होगा सिक्स ना, तीन दशमलव छः गुणे दस पे सिक्स जूल के बराबर होता है, ठीक है। ये इसका परिभाषा हो गया। अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका कहाँ गया, यहाँ पे देखिए किलोवाट घंटा का परिभाषा हो गया। अब इसमें पूछ रहा है कि आपका देखिए वोल्टेज दिया है यहाँ पे और किलोवाट घंटा अंकित है, तीन घंटे तक है, तो उसमें आपको ऊर्जा पूछ रहा है और उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं कि दिया क्या है पहले, फिर उसके बाद लगाते हैं। देखिए यहाँ पे, ठीक है, देखिए पहले यहाँ पे देखिए आप, फिर इसके बाद लगाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे वोल्टेज दिया यानी भी का मान दिया है दो सौ बीस वोल्ट, ठीक है, कामा। यहाँ किलो वाट यानी पी का मान दिया है दो दशमलव दो किलो वाट दिया है, ठीक है। यहाँ पे समय यानी टी का मान कितना दिया है, तीन घंटा दिया है, तीन घंटा दिया है, ठीक है। और देखिए इतना लिखने के बाद पहले यहाँ पे क्या करते हैं, धारा ज्ञात करते हैं, ठीक है। देखिए धारा क्या होगा, देखिए धारा आई इक्वल टू क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आई इक्वल टू आप लिख सकते हैं पी अपान भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, पी अपान भी लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए पी का मान कितना दिया है, दो दशमलव दो, और यहाँ पे कितना दिया है आपका दो सौ बीस, ठीक है। देखिए इसको हल कर लीजिए, देखिए कैसे हल होगा। यहाँ से दशमलव हटाना रहेगा बाईस और दो सौ बीस, दशमलव हटेगा तो एक अंक पे दशमलव मतलब एक दस नीचे हो जाएगा, ठीक है। देखिए बाईस से बाईस कटेगा तो एक बटा के सौ होगा, सौ का भाग देंगे जीरो दशमलव जीरो एक एम्पियर होगा। क्या होगा, जीरो दशमलव जीरो जीरो मतलब जीरो दशमलव जीरो एक एम्पियर होगा। इस तरह हल करेंगे। यहाँ पे ऊर्जा पूछ रहा है यानी कि डब्लू का मान, ठीक है, डब्लू का मान पूछ रहा है, डब्लू इक्वल टू क्या होता है, वी आई टी होता है। यहाँ पे देखिए वी आई को हम क्या लिख सकते हैं, वी आई को लिख सकते हैं पी, ठीक है, पी टी लिख सकते हैं। यहाँ पी का मान कितना है, दो दशमलव दो दो, और टी का मान कितना है, टी का मान तीन है, तो गुणा कर लीजिए तीन दूना का छः, तीन दूना का छः, यानी छः दशमलव छः जूल होगा, छः दशमलव छः जूल हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए आपका धारा जो पूछा था सवाल में, देखिए क्या पूछा था सवाल में, विद्युत धारा पूछा था और ऊर्जा पूछा था। तो आपका आ गया ना, धारा का मान जीरो दशमलव जीरो एक हो जाएगा और ऊर्जा का मान हो जाएगा छः दशमलव छः जूल। तो इस प्रकार से इस सवाल को पूरा यहाँ पे आपको लगाना था, ठीक है, समझ में आ गया होगा पूरा। अब यहाँ पे देखिए आपका, यदि आप ये सवाल हल कर लिए हैं तो यहाँ पे अथवा में दिया है, इस प्रश्न को आप छोड़ सकते हैं। देखिए छः नंबर का इस प्रश्न को देख लीजिए, किसी चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल को बढ़ाने के लिए दो उपाय बताइए, इस प्रभाव पर कार्य करने वाले उपकरण का नाम बताइए। निम्नांकित चित्र की सहायता से फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम भी आपको बताना था, ठीक है। ये प्रश्न आ रहा है तो ये पूरा डिटेल में करा दिए हैं, तो ये प्रश्न आप अपने से कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए उपखंड अब यहाँ से ख स्टार्ट होता है, जिसमें आपको रासायनिक विज्ञान के सभी इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए टोटल कितने नंबर के हैं, यहाँ पे आपसे चार सवाल पूछा है और टोटल ये कितने नंबर के, चार नंबर के हैं। यहाँ पे निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम पूछा है, ठीक है। अब देखिए इसके आईयूपीएसी नाम क्या होगा, सभी का आईयूपीएसी नाम देखिए। देखिए यहाँ पे सी एच टू, यहाँ पे दिया है कि C H two double bond C H bond C H two C C L है। तो इसका देखिए आईयूपीएसी जो नाम है क्या होगा, इसका आईयूपीएसी देखिए यहाँ पे थ्री, यहाँ पे थ्री क्लोरो होगा। देखिए तीन कार्बन है, थ्री हो गया, क्लो, क्लोरीन है तो क्लोरो हो जाएगा, क्या होगा ये क्लोरो, थ्री क्लोरो वन प्रोपेन होगा, क्या होगा वन प्रोपेन, प्रोपेन, ठीक है। इसको लिख लीजिए देखिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि C H three bond C H C double O H O H है, इसका देखिए आई यू पी एस सी नाम क्या होगा, ठीक है। इसका देखिए, देखिए हाइड्रोक्साइड कितना है, दो है ना, तो दो हाइड्रोक्साइड, दो लिखेंगे, दो हाइड्रोक्साइड लिखेंगे, दो हाइड्रोक्साइड, हाइड्रा, हाइड्रॉक्सी, दो हाइड्रॉक्सी, अब दो हाइड्रॉक्सी क्यों लिखे, दो हाइड्रोक्साइड है ना, तो इसलिए दो हाइड्रॉक्सी हो गया। फिर यहाँ पे देखिए प्रोपेनॉल, कार्बन की संख्या किनके, मेथेन एथेन प्रोपेन होता है, तो एक कार्बन दो तीन को कार्बन है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, प्रोपेन हो जाएगा। क्या होगा, प्रो पे प्रोपेनोइक, प्रोपेनोइक, ठीक है, प्रोपेनोइक अम्ल हो जाएगा, ठीक है, इस तरह इसका हो जाएगा। अब देखिए इसका तीसरा नंबर का C H two C S C H two C two H five C two H five C two H five हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए चार एथिल है, फोर एथिल, फोर एथिल, ठीक है, फोर एथिल हेक्सेन है, क्या है, हेक्सेन, हेक्सेन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए अगला क्या है, यहाँ पे अगला देख लीजिए आप, यहाँ पे सी आई सी एल है, बी आर है, एच है, यहाँ ब्रोमो है, देखिए ब्रोमीन से ब्रोमो बना है, ब्रोमो, ब्रोमो कहेंगे इसे। फिर इसके बाद एक क्लोरीन है तो क्लोरो कहेंगे, क्लोरो, क्लोरो, ठीक है। फिर देखो आयोडीन है, आइस आयोडीन है तो आयोडाइड, आयोडो हो जाएगा, ठीक है, आयोडो, आयोडो, आयोडो। एक कार्बन है तो क्या हो जाएगा, मेथे, मेथेन हो जाएगा, मेथेन, मेथेन, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रोमो होगा, ब्रोमो क्लोरो आयोडो मेथेन, इसका आईयूपीएसी नाम होता है। सबका आईयूपीएसी नाम बता दिए, इन सभी आईयूपीएसी को आप याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि अगला नंबर का सवाल आपका क्या है। देखिए अगला नंबर का सवाल, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगला नंबर का सवाल आपका क्या है, छब्बीसवां नंबर का देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए छब्बीसवां नंबर का क्या है, देखिए टोटल चार नंबर का है। क्लोरो नहीं, क्लोरीन परमाणु क्रमांक सत्रह का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए, आवास सारणी में इसकी स्थिति स्पष्ट कीजिए, इसकी संयोजकता लिखिए। ये आपके सिलेबस से हट गया है, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको बता देते इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे होगा। तो देखिए क्लोरीन को सी एल से दिखाते, इसका परमाणु क्रमांक सत्रह है, के एल एम एन। देखिए पहली कक्षा में दो, इसमें आठ और इसमें सात हो जाएगा, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया, ठीक है। अब इसकी संयोजकता पूछ रहा है कि संयोजकता कितना होगा, तो संयोजकता देखिए संयोजकता, संयोजकता इसकी संयोजकता कितना होगा, देखिए सात बारहवीं कक्षा में है ना, तो आठ माइनस सात करेंगे तो कितना हो जाएगा संयोजकता, एक होगा। कितनी संयोजकता होगा, एक, ठीक है। तो इस प्रकार से इसकी संयोजकता एक हो जाएगा। अब आठ में से इसलिए घटाएं कि जब बारहवीं कक्षा में आपका पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन आता है तो उसको आठ में से घटा के उसकी संयोजकता बताते हैं, ठीक है। तो इस तरह इसकी संयोजकता हो गया, टोटल चार नंबर का था, ठीक है। देखिए अगला नंबर सत्ताईसवां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका, टोटल कितने नंबर का है, छः नंबर का है, ध्यान दीजिएगा।
निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। यहाँ पे दिया है C six S twelve O six plus O two C O two plus H two O. इसका रासायनिक समीकरण संतुलित कैसे होगा? तो यहाँ पे देखिए सी कितना है, मतलब कार्बन कितना अच्छा है, इधर कार्बन कितना है, एक है, तो यहाँ छः का गुणा कर लेंगे तो कितना कार्बन हो जाएगा, छः कार्बन हो गया ना आपका। इसके बाद हाइड्रोजन देखिए कितना आपका है, तो हाइड्रोजन देखिए यहाँ पे बारह है, जबकि यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो है। यहाँ छः ले लेंगे तो देखिए छः, यहाँ पे छः लेंगे तो छः दुना के बारह हाइड्रोजन हो जाएगा, यानी छः यहाँ पे छः यहाँ पे। ऑक्सीजन देखिए कितना है, छः दो आठ, देखिए यहाँ यहाँ पे ऑक्सीजन कितना हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे ऑक्सीजन देखिए आपका इधर छः है, यहाँ पे छः है और यहाँ पे कितना है, दो है, जबकि यहाँ छः दुना के बारह ऑक्सीजन हुआ और छः तो बारह छः कितना हो जाएगा, अट्ठारह, यानी अट्ठारह है। तो अट्ठारह बनाने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे यहाँ पे कितना लेंगे आप, छः ले लीजिए। देखिए यहाँ पे छः लेंगे तो छः दुना के बारह ये हुआ और छः तो छः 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 दुना के बारह छः अट्ठारह, इधर भी ऑक्सीजन बराबर हुआ, ऑक्सीजन के तत्व जितने हैं बराबर, इधर भी आपके सभी तत्व आपस में बराबर हो गए, तो यह आपका रासायनिक समीकरण क्या होगा, संतुलित हो गया। इस प्रकार से इसको संतुलित करना था। अगला देखिए, अगला दिया है कि C A C O three H C L दिया है, C A C L two H two O C O two दिया है। अब इसको बराबर करना है, तो देखिए यहाँ पे आपका क्या है, सी ए एक है, तो यहाँ पे सी ए मतलब एक है, सही है। कार्बन की संख्या इधर एक है, इधर कार्बन की संख्या एक है, बराबर है। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, एक है, लेकिन इधर हाइड्रोजन कितना है, दो है। यहाँ पे क्या करेंगे, दो हाइड्रोजन ले लेंगे, तो जिससे आपको दो हाइड्रोजन बराबर हो गया। अब यहाँ पे देखिए क्लोरीन भी दो है तो क्लोरीन भी दो बराबर हो गया। ऑक्सीजन देखिए, ऑक्सीजन की संख्या तीन है, तो इधर देखिए दो यहाँ पे, एक यहाँ पे दो एक तीन, तो देखिए ये आपका क्या हो गया, रासायनिक समीकरण संतुलित हो गया। देखिए कितना सिंपल पेपर है, ठीक है, छः नंबर का प्रश्न आया था। अगला देखिए N two plus H two, अब इसको आपको बराबर करना है, कैसे बराबर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए नाइट्रोजन कितना है, नाइट्रोजन यहाँ पे दो है, यहाँ पे नाइट्रोजन एक है, तो यहाँ पे दो लेंगे तो दो नाइट्रोजन हो गया। हाइड्रोजन देखिए यहाँ पे दो है, लेकिन यहाँ पे तीन गुना के छः हाइड्रोजन है, तो छः बनाने के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, तीन बना लेंगे, तीन गुना के छः हाइड्रोजन हुआ या तीन गुना के छः हाइड्रोजन हो जाएगा। इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, आपका समीकरण संतुलित हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एम एन ओ टू, यहाँ एच सी एल है, M N C L two C L two H two है, एच टू ओ है। अब इसको बराबर करना है, देखिए कैसे बराबर होगा। एम एन एक है तो एम एन एक है, ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है, दो है, तो यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है आपका, ऑक्सीजन यहाँ पे एक है, ठीक है। ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है आपका, एक है, जबकि यहाँ पे दो है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका क्या है, एच कितना है, एक है, और यहाँ पे एच कितना है, दो एच है, यहाँ पे कितना है एच, हाइड्रोजन दो है। अब इसको बराबर करना पड़ेगा, तो कैसे बराबर होगा, यहाँ पे देखिए आप कितना लेंगे, यहाँ पे सी एल टू दो है, यहाँ पे सी एल टू दो है, तो दो दो चार है, तो यहाँ पे आप बराबर कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, दो ले लेते हैं। देखिए अब यहाँ दो लेने का मतलब दो क्लोरीन हो गया आपका और दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, बराबर हो गया। यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, दो है, और यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है आपका, इधर ये इस साइड एक ऑक्सीजन है ना, तो इसको भी बराबर करना पड़ेगा आपको। तो ऑक्सीजन कैसे बराबर होगा, देखिए यहाँ पे आप क्या कीजिए कि दो मत लीजिए, ठीक है, दो ले रहे हैं तो नहीं हो पा रहा है, इसलिए कि देखिए इधर क्लोरीन कितना है, यहाँ पे क्लोरीन चार है ना, तो यहाँ पे चार लीजिए। यहाँ पे कितना लेंगे आप, चार लेंगे तो चार को हाइड्रोजन होगा, चार को क्लोरीन, तो दो और दो चार क्लोरीन हो गया। और यहाँ पे ऑक्सीजन दो है तो यहाँ पे ऑक्सीजन दो बराबर करने के लिए दो ऑक्सीजन यहाँ पे ले लीजिए, दो ऑक्सीजन हो गया और दो दूना चार हाइड्रोजन। अब देखिए आपका ये समीकरण जाके संतुलित हो गया, ठीक है। देखिए इस प्रश्न को यदि करते हैं तो टोटल छः नंबर मिल, मिलता है आपको। अथवा में देखिए, ठीक है, ये प्रश्न नहीं आता तो आप अथवा में कर सकते थे कि संक्षिप्त टिप्पणी लिखना था। आप ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है, प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, भर्जन अभिक्रिया क्या है, ये तीन प्रश्न दिए हैं आपका, दो दो नंबर का, टोटल छः नंबर का था, ठीक है। अथवा में तो ऊपर वाला बता दिए हैं तो ये आप हल कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, उपखंड ग देखिए, उपखंड ग क्या है, इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। देखिए क्या प्रश्न है कि मेंडल के नियम का वर्णन करना है, चार नंबर का प्रश्न था, इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला देखिए, एक आवृतबीजी पौधों पौधे में निषेचन के पश्चात होने वाले परिवर्तनों का विवरण देखिए, टोटल चार नंबर का। पर्यावरण को बचाने के लिए पांच प्रकार आर का वर्णन कीजिए, टोटल चार नंबर का है। इस प्रश्न को आप एक जगह लिख के तैयार कर लीजिए। अगला है इकतीसवां नंबर का कि मानव के नर प्रजनन तंत्र का वर्णन कीजिए, ठीक है। अथवा में दिया है पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन पर एक निबंध लिखिए, टोटल छः छः नंबर अथवा में, तो दोनों में से कोई एक प्रश्न आपको करना था, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक आपका क्या था, देखिए यहाँ तक आपका पूरा पेपर कंप्लीट हुआ। तो इसी प्रकार से आपको पूरे जितने भी पेपर है छहों सब्जेक्ट का आपको बार बार पेपर सभी हल करा रहे हैं। अभी तक नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट से प्लेलिस्ट से जाके विज्ञान के और हिंदी के, सामाजिक विज्ञान के सभी पेपर अपलोड कर दिए हैं, उन सभी पेपरों को जाके उसका संपूर्ण हल देख सकते हैं, ठीक है। और पूरा डिटेल से बताया गया है और अच्छी तरह से समझाया गया है, मानचित्र के साथ समझाया गया है। यहाँ पे आप सभी को विज्ञान के जितने भी पेपर में क्वेश्चन थे आप सभी को हल करा दिए हैं और जितने भी प्रश्न हैं आप एक दो बार जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसी प्रकार से प्रत्येक दिन आपको सभी पेपर हल करा रहे हैं, उस पेपर का संपूर्ण हल देखा कीजिए और वही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।